नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। हम कर रहे हैं कक्षा 12वीं के भौतिकी के लिए परीक्षाओं की तैयारी। 2023 में छत्तीसगढ़ बोर्ड के सभी परीक्षाओं के लिए, मतलब 10वीं और 12वीं के लिए हम लोगों ने एक विशेष अभियान चला रखा है जिसे हम मिशन 2023 बोलते हैं। और अगर आप हमारे एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं तो वहाँ पर हमारी सारी वीडियोज़ और उसके साथ में एडिशनल कंटेंट आपको उपलब्ध हो जाएंगे। फिर भी यदि आप हमारा वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा तो लोगों तक पहुंचाएं, लोगों के साथ में शेयर करें और ख़ुद भी रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें। हमारी चर्चा का विषय चुंबकत्व और द्रव था। हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यानी कि पूर्व परीक्षाओं के प्रश्न जिस तरह तरीके से आप यहाँ देख रहे हैं, 2022 में पूछा गया प्रश्न, उसके बाद 2019 में पूछा गया प्रश्न और इसके बाद में आप देखेंगे फिर से 2019 में पूछा गया प्रश्न। इस प्रकार से सारे के सारे पिछले प्रश्न पत्रों से हम लोगों ने ये सवाल उठाए हुए हैं और आप लोगों से ये चर्चा की जा रही है। अब इसी सिलसिले में हमारा अगला प्रश्न पत्र जो है 2022 का है और यहाँ आपको इस चैप्टर से जो सवाल पूछा गया है यहाँ पर ध्यान दीजिए। भूचुंबकीय तत्व कौन कौन से हैं समझाइए। इसके बाद में जो है कुछ परिभाषाएं हैं जिनके बारे में आप लोगों से पूछा गया है और ये 2021 का जो है प्रश्न पत्र है, वहाँ 2022 में पूछा गया है। मतलब आप ध्यान देंगे कि एक ही प्रकार के प्रश्न अलग अलग सालों में पूछे जा रहे हैं और उन सब में एक कॉमन बात यह है कि वो भूचुंबकत्व के बारे में बात करते हैं। यदि आपको डिस्क्रिप्शन में हमारा ये लिंक नहीं मिलता तो आप क्या करेंगे, प्लेलिस्ट में जा करके भूचुंबकत्व के लिए हम लोगों ने जो विशेष, क्योंकि वहां पर डायग्राम्स आप लोगों को अच्छे तरीके से समझाए गए हैं, वहां पर डिटेल में चर्चा की गई है ताकि आप चीज़ों को समझ सकें। अब मैं क्या करूंगा कि मैं आपको एक जल्दी जल्दी जो है ओवरव्यू दे दूंगा कि होता क्या है। पृथ्वी पृथ्वी के अंदर जो है हमारे क्रोड में घूमता हुआ लावा है, जिसके कारण वो मतलब गतिशील आवेश जो है वो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करते हैं। ये चुंबकीय क्षेत्र इस प्रकार है कि भौगोलिक उत्तर और भौगोलिक दक्षिण होने के बावजूद हमारे पास में जो है एक हमारे पास में एक चुंबकीय उत्तर और चुंबकीय दक्षिण भी है। इनको मिलाने वाली जो रेखा है, दो चुंबकीय उत्तरी ध्रुव और चुंबकीय दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली जो रेखा है इसे हम चुंबकीय अक्ष कहते हैं। चुंबकीय अक्ष से जो है जो आ, हम लोगों के पास में एक समतल हम लोगों ने मान लिया जो इसके लंबवत इसको छूती हुई जाती है, इस अक्ष को हम, इस समतल को हम चुंबकीय याम्योत्तर कहते हैं। उसके बाद में जो है चुंबकीय ध्रुव यानी चुंबकीय अक्ष के लंबवत हम बहुत सारी रेखाएं बना सकते हैं। इनमें से जो सबसे बड़ी रेखा हो सकती है इसे हम चुंबकीय भूमध्य रेखा या फिर चुंबकीय निरक्ष कहते हैं। इसके बाद में हम लोगों ने देखा था कि भाई यहाँ पर जो है एक हर एक दिशा में जब हम चुंबक को स्वतंत्रता पूर्वक लटकाते हैं तो यह चुंबक जो है वह उत-, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव के बीच की दिशा में जाकर रुक जाता है। इसके बाद में हम लोगों ने यह भी देखा था कि हमारा जो चुंबकीय कंपास है उसको अगर हम ऐसा रखेंगे तो हमारा कांटा इस प्रकार से घूम रहा होगा और वह चुंबकीय उत्तर और चुंबकीय दक्षिण दिशा के में जाकर रुक जाएगा। तो ये असल में चुंबकीय याम्योत्तर में जाकर रुकता है। इसके बाद में हम देखेंगे कि यदि हम अपने चुंबकीय कंपास को खड़ा कर देंगे तो पृथ्वी में अलग-अलग जगहों पर, जैसे कि अगर हम यहाँ पर रखें तो यहाँ पर चुंबकीय सुई बिल्कुल पृथ्वी के समतल के लंबवत दिखाई देगी, जबकि भूमध्य रेखा के पास में जो हमारी जो सुई है वो हमारे जो है पृथ्वी के समतल के समांतर नजर आएगी। तो अलग-अलग जगहों पर खड़ा खड़ा जो है चुंबकीय कंपास रखने पर चुंबकीय सुई अलग-अलग कोण पर झुकती है। वह कोण जो किसी स्थान विशेष पर चुंबकीय सुई समतल से बनाती है उस कोण को हम नमन कोण कहते हैं। फिर चुंबकीय याम्योत्तर, चुंबकीय याम्योत्तर और पृथ्वी के जो है भौगोलिक याम्योत्तर के बीच लगने वाले कोण को हम जो है क्या बोलते हैं, दिक्पात कोण यानी कि थीटा कहते हैं। और यहाँ पर जो है जो चुंबकीय सुई हमारे जो है मैदान से बनाती है या समतल से बनाती है उस कोण को हम नमन कोण कहते हैं। ठीक है, इसके बाद में जो है आप क्या देखेंगे कि नमन कोण के बारे में बता दिया गया कि नमन कोण जो है चुंबकीय क्षैतिज स्थिति में रखी हुई चुंबकीय सुई जो कोण पृथ्वी के समतल से बनाती है उस कोण को नमन कोण कहते हैं। दिक्पात का कोण क्या होता है, यह किसी भी स्थान विशेष पर भौगोलिक याम्योत्तर और चुंबकीय याम्योत्तर के बीच बनने वाला कोण है। और फिर पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को हम एच से प्रदर्शित करते हैं और यहाँ पर जो है इस इसके लिए जो है हमारे पास एक विशेष संबंध है। यह संबंध देखने के लिए हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि चुंबकीय भूचुंबकत्व के विभिन्न घटकों में संबंध स्थापित करने के लिए सबसे पहले हम क्या बताएंगे कि भैया हम जो है यहाँ पर मान लेते हैं कि ये एक भौगोलिक याम्योत्तर है। इसका मतलब ये है ये उत्तर दिशा है, ये दक्षिण दिशा है, किसकी, पृथ्वी की। इसके बाद में जो है इससे थीटा कोण बनाता हुआ हमको यहाँ पर नजर आएगा चुंबकीय याम्योत्तर और यहाँ पर जो है चुंबकीय उत्तर और यहाँ पर चुंबकीय दक्षिण नजर आएगा। यहाँ पर हमको थीटा मिल गया। इसके बाद में हम क्या देखेंगे कि यहाँ से जो है यदि हम कोण बनाने का जो है मतलब प्रयास करेंगे तो हमको जो है हमको यहाँ पर जो है कोण मिलेगा और यहाँ पर जो है ये हो जाएगा वर्टिकल कंपोनेंट और ये हो जाएगा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। और हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट का जो है बीच में जो जो कोण बन रहा है, अगर हम यहाँ पर कोण निकालेंगे तो V बराबर होता है I sine theta और H बराबर होता है I cos theta, cos theta. और यहाँ पर जो है जब हम इनको कटाएंगे तो हमको मिलेगा V बटा H बराबर I से I cut जाएगा और यहाँ पर मिलेगा tan theta. ये जो संबंध है यही संबंध जो है भूचुंबकीय घटकों का संबंध कहलाता है। और यहाँ पर जो है हमको एक समकोण त्रिभुज नजर आता है, जहाँ पर ये देखिए ये 90 अंश का कोण है और ये वाला कोण जो है थीटा है। तो यहाँ से जो है हमको मिल जाएगा कि कर्ण का वर्ग मतलब ये ये असल में आई है और यहाँ पर ये चुंबकशीलता को प्रदर्शित करता है। तो आई का वर्ग बराबर आई का वर्ग बराबर एच का वर्ग धन वी का वर्ग, ये संबंध भी हमें दिखाई देता है। 2021 में पूछा गया यह प्रश्न है। इसके मामले में क्योंकि भाई हम लोग यहाँ पर डायग्राम बना रहे हैं इसलिए ज़्यादा अच्छे से समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ से आपको क्या मिलेगा, इसको बहुत अच्छे ग्राफिक्स से जो है मैंने आप लोगों को पहले भी समझाया हुआ है। यदि आप जो है इस चैप्टर की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पर भी ये भी जो है आपको वीडियो उपलब्ध हो जाएगी। इसके अलावा आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगी। तो बिल्कुल जुड़े रहिए हमारे साथ में, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आगे आने वाले चैप्टर्स के लिए भी हमारी तैयारी इसी प्रकार से चलते रहेगी। इसी उम्मीद के साथ में अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में। अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़, एक और प्रश्न आ गया, 2021 में पूछा गया प्रश्न है और यहाँ पर जो है चुंबकीय द्विध्रुव के बारे में पूछा जा रहा है। भाई एक धारा लूप होता है और यहाँ पर जो है यदि हम बायोसेवर्ट का नियम जो है उसका पालन करेंगे, उसके बावजूद जो है इसके केंद्र में धारा की दिशा के अनुसार जो है हमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता अलग-अलग दिशा में दिखाई देती है। यदि हम जो है दायां हाथ रखें और इस पर जो है धारा को इस प्रकार से जो है रखें कि ये हमारे अंगूठे की ओर हो, तो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र जो है अंदर की ओर जाता हुआ दिखाई देता है। और उसी प्रकार से यदि धारा को पलट दिया जाए तो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र बाहर आता हुआ दिखाई देता है। अब जो है आपको समझना चाहिए कि ये एक ही एक ही लूप को हम दो दो अलग अलग नज़रिए से देख रहे हैं। इस प्रकार हमको समझ में आया कि प्रत्येक धारा जो है चुंबकीय ध्रुव की द्विध्रुव के बारे में की भांति व्यवहार करती है, जहां एक ओर हमें उत्तरी और दूसरी ओर हमें दक्षिणी ध्रुव दिखाई देता है। तो चुंबकीय द्विध्रुव क्या होता है? चुंबकीय द्विध्रुव चुंबकीय दो ध्रुवों का समायोजन होता है जिनके बीच की दूरी बहुत ही कम होती है। अगले बार यह है कि बोर मैग्नेटॉन क्या होता है। बोर मैग्नेटॉन को समझने के लिए हमारे पास में विषय ये है कि हाइड्रोजन के पास में उसके नाभिक में धनात्मक आवेश होता है, जबकि ऋणात्मक आवेश इलेक्ट्रॉन लगातार एक वृत्ताकार मार्ग में गति, गतिशील होती है। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो है ऋणात्मक आवेश है और हम लोगों ने धारा की दिशा को धनात्मक माना है, तो हमें विद्युत धारा जो है इसके विपरीत दिशा में बहती हुई दिखाई देती है और यहाँ पर विद्युत धारा का मान Q बटा T यानी कि आवेश का मान क्या होता है, यहाँ पर देखिए आवेश जो है E है और बटा T निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसका वेग और इसको इसके द्वारा चली गई दूरी टू पाई आर कर देंगे, तो यहाँ से हमको पता चल जाएगा I का मान हो जाएगा E गुणा टू पाई और बटा V, और ये जो है विद्युत धारा का मान हो गया। इसके बाद में यदि हम यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने का प्रयत्न करेंगे तो हमें क्या पता चलेगा, B बराबर I L B नो, यहाँ पर विद्युत धारा का मान हम कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पर जो है B का मान हो जाएगा म्यू ज़ीरो बाई फोर पाई और यहाँ हो जाएगा नहीं mu zero mu zero two pi बटा R, mu zero two I बटा आर यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता हो जाएगी। तो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकल गई और इसे जो है हम क्या चुंबक की भांति व्यवहार करते हुए एक हाइड्रोजन नाभिक में देख सकते हैं। यहाँ पर जो है नील्स बोर ने एक विशेष स्थिति जो है हम लोगों को बताई हुई थी और वो विशेष स्थिति क्या है कि यदि कोई इलेक्ट्रॉन किसी भी नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार मार्ग में गति कर रहा है तो ऐसी स्थिति में वो जो है किसी विशेष त्रिज्या वाले वृत्ताकार मार्ग में ही गति कर रहा होगा और ऐसी स्थिति में उसका जो कोणीय संवेग होता है वो एन एच बटा टू पाई के बराबर होना चाहिए और यहाँ एन एच बटा फोर पाई के बराबर होना चाहिए। और इस प्रकार से जो है हम लोगों को यहाँ पर बोर मैग्नेटॉन के नियम का अंदाज़ा होता है।